भारत और WESTINDIES के बीच राजकोट के मैदान में चार अक्टूबर से पहला टेस्ट मैच खेला जाएगा। ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए तैयारी की तरह मानी जा रही इस सीरीज में टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन में वही चेहरे दिखेंगे जिन्हें ऑस्ट्रेलिया में मौका मिलेगा। और कप्तान Virat Kohli ने तो बड़ा इशारा भी दे दिया है, जिसके बाद पहले टेस्ट मैच की प्लेइंग इलेवन करीब करीब तय है। तो आपको बताते हैं पहले टेस्ट मैच की संभावित प्लेइंग इलेवन क्या होगी। टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी यहां बदली भी नजर आएगी। KL Rahul का खेलना पक्का है क्योंकि राहुल ने इंग्लैंड के खिलाफ पिछले टेस्ट में शतक लगाया था। वहीं दूसरे ओपनर के रूप में Prithvi Shaw को मौका मिलेगा। जी हां, पृथ्वी और मयंक में से पहले पृथ्वी को मौका मिलने जा रहा है क्योंकि पृथ्वी टीम के साथ पहले जुड़े थे। तीसरे नंबर पर Cheteshwar Pujara आएंगे, इसमें कोई बदलाव नहीं है। पुजारा घरेलू मैचों में कितने खतरनाक हो सकते हैं ये हम सभी जानते हैं। वहीं चौथे नंबर पर कप्तान Virat Kohli की ही वापसी होगी। पांचवें नंबर पर उपकप्तान Ajinkya Rahane आएंगे और ऑस्ट्रेलिया दौरे से पहले कॉन्फिडेंस हासिल करने के लिए रहाणे को यहां दम दिखाना होगा। जबकि छठे नंबर पर विकेट कीपर Rishabh Pant आएंगे। टीम में एक ही विकेट कीपर है तो Rishabh Pant का भी खेलना पक्का है और इसके बाद टीम इंडिया में पांच गेंदबाजों को खिलाया जाएगा। कप्तान Virat Kohli ने ग्राउंड स्टाफ से उछाल भरी पिच की मांग की है, जिससे साफ साफ इशारा है कि टीम इंडिया तीन तेज गेंदबाजों को खिलाएगी और टीम में दो स्पिनर होंगे। स्पिनर के तौर पर Ravindra Jadeja और रविचंद्रन अश्विन को खिलाया जाएगा और दोनों ही खिलाड़ी घरेलू मैचों में किसी भी टीम की कमर तोड़ सकते हैं और दोनों ही शानदार बल्लेबाज भी हैं, यानी बल्लेबाजी क्रम भी आठवें नंबर तक पहुंच जाएगा। इनके बाद तीन तेज गेंदबाज होंगे। भुवनेश्वर कुमार और जसप्रीत बुमराह की गैर मौजूदगी में Mohammed Shami और Umesh Yadav फ्रंट लाइन तेज गेंदबाज होंगे, जबकि तीसरे तेज गेंदबाज के रूप में Mohammed Siraj को खेलने का मौका मिलेगा। यानी सिराज को यहाँ टेस्ट डेब्यू का मौका मिलेगा और टीम करीब करीब परफेक्ट नजर आ रही है। टीम को लेकर आपकी क्या राय है? अगर आपकी भी कोई टीम हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। FLAME MEDIA report.